नमस्कार, News World India आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं Pranjali Singh. भारत सरकार में एक ऐसा मंत्रालय है जिसे खुद प्रधानमंत्री Narendra Modi जी का सपना माना जाता है। इसके साथ ही देश की लोगों की आस्था और भावनाओं से जुड़ा हुआ भी उस मंत्रालय को बताया जाता है। इतनी बड़ी जिम्मेदारी जिस मंत्री को सौंपी गई, उनके बारे में एक बात जरूर कही जाती है कि उनसे अच्छा इस काम को कोई भी नहीं कर सकता था। Uma Bharti जी इस वक्त मेरे साथ में मौजूद हैं। उमा जी, सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम में। एक ऐसा मंत्रालय जिस पर सबकी नजर, और जब मंत्रालय का बंटवारा हो रहा था तो ये कहा गया कि सारे मंत्रियों की तुलना में आपको सबसे अच्छा मंत्रालय दिया गया। क्या आप भी इस बात को मानती हैं?
अच्छे और बुरे की तो तुलना मैं नहीं कर पाऊंगी, लेकिन ये ज़रूर है कि ये एक ऐसा मंत्रालय है जिसमें काम करने का संतोष होता है, क्योंकि Ganga की समस्याओं को देख करके मन के अंदर बहुत ही शर्म का बोध होता है, क्षोभ होता है कि हमने देश की इतनी महत्वपूर्ण नदी की इतनी दुर्दशा कर दी है, और अगर उसको हमको ठीक करने का एक अवसर मिला और वो भी मुझे मिला तो एक संतोष का भाव होता है। लेकिन इतना चुनौतियों से भरा हुआ है ये मंत्रालय में ये दायित्व, क्योंकि इसमें पांच राज्यों का भी सहयोग लेके चलना है और करीब सात आठ मंत्रालयों का तो डायरेक्ट सहयोग लेकर के चलना है, और इसलिए इसमें विविधता है, इसमें बहुत बड़ी चुनौती है। लेकिन जैसा कि आपने पहले ही कहा विषय का परिचय कराते हुए कि स्वयं मोदी जी की इस विषय पे बहुत रुचि है और वो इस विषय को लेकर बहुत गंभीर हैं, इसलिए उनका पूरा सहयोग रहता है।
उमा जी, ये बताइए कि आपके बारे में क्यों जब इन शब्दों का इस्तेमाल किया गया कि आपसे बेहतर और आपसे अच्छा इस मंत्रालय को कोई संभाल नहीं सकता है, कोई समझ भी नहीं सकता, क्योंकि आप बहुत पहले से इससे जुड़ी हुई हैं, इतने वक्त बीत चुके हैं, काम भी आप कर रही हैं, आप अपने काम से खुद कितनी संतुष्ट हैं?
बेहतर मेरे से कोई नहीं हो सकता। मैं तो अपने आप को बहुत योग्य व्यक्ति नहीं मानती और मैं तो अपने आप को बहुत ही एक सामान्य सा व्यक्ति मानती हूँ, लेकिन शायद उसका कारण ये चर्चा में आया होगा कि मैं 2011 से Ganga के आंदोलन को कर रही थी। मुझसे पहले भी बहुत बड़े लोगों ने आंदोलन किए हैं, सुंदरलाल बहुगुणा ने, चंडी प्रसाद भट्ट ने, जी डी अग्रवाल ने, और बहुत बड़ी संख्या में साधु संतों ने आंदोलन किए हैं आज़ादी के बाद। और इस Ganga की निर्मलता और अविरलता के एक प्रकार से संस्थापक तो स्वयं महामना मदन मोहन मालवीय थे, जिन्होंने 1916 में सबसे पहले Ganga की अविरलता की रक्षा की थी। तो मैं तो उनके सामने कुछ भी नहीं हूँ, लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि Ganga को मैंने ठीक से समझा तीन साल में। मैंने उसके सिर्फ आस्था के पक्ष को नहीं देखा, उसकी समस्या के पक्ष को ज़्यादा देखा और उस पर आश्रित रहने वाले लोगों को देखा। और जब तक मैं मंत्री नहीं बनी तो मैं मनमोहन सिंह जी को कई बार मिली, प्रणब मुखर्जी जी को कई बार मिली, और मनमोहन सिंह जी के कहने पर मेरा हाँ सिर्फ Ganga को लेकर मेरा कई बार संपर्क जयराम रमेश जी से और फिर
इस मामले पर ही,
जयंती नटराजन जी से भी रहा। और प्रधानमंत्री जी मनमोहन सिंह जी, प्रणब मुखर्जी जी जब राष्ट्रपति हो गए तब भी मैं उनको मिलती रही। आडवाणी जी, सुषमा जी, अरुण जी, तो सुषमा लोकसभा की नेता थी, अरुण राज्यसभा के नेता थे, सोनिया गांधी, मैं सबको मिली हूँ क्योंकि वो यूपीए की नेता थी। और आपको मैं बताऊं, मुझे आपने एक मौका दे दिया बताने का कि मैं पार्लियामेंट के सभी सांसदों को Ganga जल भिजवाई हूँ 2012 में, और एक दो चार सांसदों को छोड़ के, चाहे हिंदू हों चाहे मुसलमान और चाहे किसी भी पार्टी के हों, उन्होंने चप्पलें उतार के जो हमारी टीमें गईं उन्होंने Ganga जल अपने हाथ में लिया, उनको बिठाया, चाय पिलाई, अपने घर से अंदर से अपनी पत्नियों को बुलवाया कि हम देखो Ganga जल आया है घर में, और कहा कि Ganga के विषय पे हम एक रहेंगे। जब मीरा कुमार स्पीकर थी तो मैं मीरा कुमार को भी Ganga जल देने गई, क्योंकि मेरे मन में था कि विधेयक आ जावे पार्लियामेंट में और वो निर्विरोध पारित हो जावे। तो मीरा कुमार जी ने मुझे Ganga पे कविता सुनाई और रोने लगी वो कविता सुनाते सुनाते। मतलब Ganga एक ऐसा विषय था जिसमें राष्ट्रीय
आपने तो आडवाणी जी को भी रुला दिया है अपनी बातों से, वो भी वक्त आपको याद होगा।
हाँ हाँ Ganga के विषय पे एक राष्ट्रीय एकात्मता, मैंने मीडिया को भी देखा कि मीडिया के किसी न कोई चैनल नहीं बचा जिसने Ganga पे कोई कार्यक्रम न बनाया हो, कोई अखबार नहीं बचा जिसने अपने व्यूज न दिए हों, और सबके मन में एक ही आकांक्षा है कि Ganga साफ सुथरी हो जाए, जो भगवान को मानते हैं वो भी और जो पर्यावरण को मानते हैं वो भी। तो इसलिए ये बात बिल्कुल सही है कि इस काम से लोग बहुत जुड़े हुए हैं। और आपने जो कहा कि कई बार मुझे, मैं एक द्वंद्व से गुजरी, मैं आपको बताऊं, लोग कहते हैं कि मंत्रियों को हमेशा ये बताना चाहिए नहीं हम तो बहादुर हैं, हम मुकाबला कर लेंगे।
नहीं, आप कितनी संतुष्ट हैं अपने कामों से, ये पूछा मैंने।
वो उसी पे मैं आ रही हूँ।
हाँ,
कई बार ऐसा हुआ कि मैंने, मुझे लगा कि बहुत कठिनाई है, और एक बार तो ऐसा हो गया कि मैं एक दिन घबरा गई, वो था मई का अंत, 2015 मई के अंत में,
सरकार बिल्कुल अभी चल ही रही थी, नहीं थी बिल्कुल।
ए, एक साल हुआ था बने हुए, और मैंने प्रधानमंत्री जी का समय मांगा और मैं प्रधानमंत्री जी को मिलने गई, और मैं थोड़ी देर उनसे बोली ही नहीं, उनके सामने बैठी रही एक दो मिनट।
हाँ,
तो उन्होंने मुझे पूछा क्या बात है, तो मैंने बताया कि आपको लगता है मैं Ganga का काम ठीक से कर पा रही हूँ, मुझे अपने से संतोष नहीं हो रहा है। मैंने कहा मैं अपने आप से असंतुष्ट हो गई हूँ, तो मुझे लग रहा है कि मैं Ganga के काम के योग्य नहीं हूँ क्या। तो उन्होंने मुझे इतने प्रेम से समझाया, अरे नहीं उमा बेन, ये तो काम ही बहुत कठिन है और ये बहुत चुनौती वाला काम है, तुम घबराओ मत, तुमसे हो जाएगा और हम पूरी तरह से तुम्हारा साथ देंगे। और फिर प्रधानमंत्री जी ने ज़्यादा ध्यान देना शुरू किया।
मतलब घबरा क्यों गई थी आप? ऐसा क्या हुआ जो आपको लगा कि नहीं अब ये बहुत मुश्किल लग रहा है मुझे?
ये मेरे स्वभाव की कमी है, मुझे हमेशा अपनी कमियां बहुत ज़्यादा दिखती हैं और मैग्नीफाइंग ग्लास से दिखती है, मतलब छोटी भी कमी होगी तो बड़ी दिखेगी, बहुत देर तक अपोलोजेटिक बनी रहूंगी उसको लेकर के। दूसरा क्या होता है कि मैं कभी भी अपने आप से संतुष्ट नहीं होती, मुझे हमेशा लगता है मुझे जितना अच्छा करना चाहिए मैं उतना अच्छा नहीं कर रही हूँ।
और मैं हर काम को कर, पूरा करना चाहती हूँ, बहुत जल्दी पूरा करना चाहती हूँ। ये कई बार गुण बन जाता है, ये कई बार दोष बन जाता है। मुझे ये लगने लग जाता है कि जब मुझे कोई जिम्मेवारी मिली है तो मेरा काम है कि मैं उसको टाइम पे पूरा करूँ, लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करूँ। तो ये कई बार आड़े भी आ जाता है और कई बार यही चीज़ है जो जिसके कारण मतलब सम्मान भी मिलता है।
उमा जी, लेकिन आपको एक बात और यहाँ पर कुछ अलग नज़र नहीं आती है कि जब पहली जब सरकार थी तब Ganga को इतना मुद्दा नहीं बनाया गया, लेकिन जब से इस मंत्रालय का गठन हुआ और ख़ास करके जब आप जब से आप इसका नेतृत्व कर रही हैं तब से ही कम से कम अब अपोजिशन भी इस बात को उठा रहा है कि क्या काम हो रहा है, हमें काम देखना है।
आप ठीक कह रही हैं, जब प्रधानमंत्री क्या बोलते हैं, जब मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे तो उन्होंने Ganga रिवर बेसिन अथॉरिटी बनाई थी 2000 मेरे ख्याल से 9 में, और उसके बाद उन्होंने national mission for clean Ganga बनाया 2011 में, Ganga सेंट्रिक किया थोड़ा सा प्लान को, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन के पार्ट को उन्होंने लगभग शून्य पर रखा, जहां पर कि योजनाओं को लागू होना था, और पर्यावरण मंत्रालय के कोने में Ganga बनी रही। राजीव गांधी जी के समय से Ganga पे काम शुरू हुआ सरकारी तंत्र के द्वारा। ये शुरू हुआ है 1985 से, जिसमें Ganga एक्शन प्लान वन, फिर Ganga एक्शन प्लान टू, फिर Ganga रिवर बेसिन अथॉरिटी, फिर अंत में national mission for clean Ganga. तो उसके कारण क्या हुआ कि ये बहुत चर्चा में नहीं आया। चर्चा में आने की शुरुआत हुई जब प्रधानमंत्री जी बनारस पहुंचे चुनाव लड़ने, और उन्होंने कहा कि मुझे तो Ganga ने बुलाया है, और जबकि बनारस का जो आइडेंटिफिकेशन है वो विश्वनाथ से है। पहली बार हुआ कि प्रधानमंत्री जी ने Ganga की चर्चा करते हुए बनारस का जिक्र किया। उसके बाद में Ganga का मंत्रालय बनाया। अब एक दूसरी विशेष बात हो गई। तीसरी हो गई कि मुझे Ganga का मंत्री बना दिया, जो कि Ganga के अभियान में था। तो ये तीनों चीजें मिलाकर के Ganga को एकदम प्राइम फोकस पे ले आई, और अभी तक बिल्कुल ठीक है स्थिति कि Ganga एकदम प्राइम फोकस पे है। और यही चीज है जिसके कारण कि मैं आप, आप मुझे 24 घंटे भी कम पड़ते हैं, मुझे 24 घंटे भी कम लगते हैं।
एक बात और यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है कि आप खुद अभी बता रही हैं कि योजनाएं बनी, पैसे खर्च होते गए, तकरीबन चार हजार करोड़ रुपए। उमा जी, आपको नहीं लगता है कि ये वो मुद्दा है जिसमें योजनाओं से ज़्यादा, पैसों से ज़्यादा एक पॉलिटिकल विल सबसे ज़्यादा काम करता है?
पॉलिटिकल विल तो अभी पीक पे है। Narendra Modi जी का Ganga का मंत्रालय अलग बनाना, मुझे Ganga का मंत्री बनाना और बीस हजार करोड़ रुपया देना, और वो बीस हजार करोड़ रुपये का भी टाइम तय करना ऊपर का अपर लिमिट कि आपको चार साल में खर्च करके देना है। तो ऐसी स्थिति में मुझे लगता है कि इससे ज़्यादा पॉलिटिकल विल नहीं हो सकती, मतलब इससे ज़्यादा किसी भी मुद्दे को लेकर के किसी भी सरकार का कमिटमेंट नहीं हो सकता है। और इसी बात से मेरे को एक हौसला बना रहता है कि हमें करके दिखाना है, क्योंकि हमारा सहयोग करने में किसी ने भी कमी नहीं छोड़ी है।
पहले और अब की तुलना में आप तो खैर काम देख रही हूँ मैं भी कि आप जितनी गंभीर हैं, जितनी गंभीरता के साथ आप काम को कर रही हैं, चीज़ें लग रहा है कि बिल्कुल सही दिशा में जा रही है और जिस इंतज़ार की बात, जिस वक्त की बात आप करती हैं, वो इंतज़ार, वो वक्त एक सही फल लेकर के आएगा हम लोगों के लिए।
जैसा कि मैंने आपको कहा कि उस हिसाब से मैं थोड़ा आपको अलग प्रकार की लगूंगी कि मैं अपने आप से संतुष्ट नहीं होती, पहली तो दिक्कत मुझे, और यह ये हमेशा से है मुझे। जब मैं मुख्यमंत्री थी तो मुझे लगता था नब्बे दिन में सब सड़कें बन जाएं, बिजली आ जाए, सबको रोज, ऐसे थोड़ा ना होता है। मुझे कई बार सेल्फ कंसोलेशन करना पड़ता था कि अरे बाबा ऐसे नहीं होता है, हर चीज़ का समय होता है। पहली बार इसलिए मेरे अंदर धैर्य नाम का तत्व पैदा हुआ, मैंने अपने आप को समझाइश दी। तो इसलिए जो काम की गति रही, Ganga का नोटिफिकेशन हुआ पहला, जिसमें कि Ganga नाम से मंत्रालय में एक मतलब एक बिंदु आया। फिर Ganga रिवर बेसिन अथॉरिटी आई, पहले से भी एक पॉइंट आया Ganga, Ganga रिजुमिनेशन वो मंत्रालय में। उसके बाद Ganga रिवर बेसिन अथॉरिटी हमारे यहाँ आने में करीब एक डेढ़ महीने लगा, जिसके साथ national mission for clean Ganga आई। फिर उसके बाद तीसरा नोटिफिकेशन आया जिसमें कि मैं Ganga की वाइस चेयरपर्सन बनाई गई, और इस तरह से धीरे धीरे Ganga हमारे यहाँ आती गई। फिर हमने Ganga की एक्सपेंडिचर फाइनेंस कमेटी का नोट तैयार किया। पहले हमको दिए गए थे 2100 करोड़। हमने जब एक्सपेंडिचर फाइनेंस कमेटी का ईएफसी का नोट तैयार किया, जो कि कैबिनेट नोट का बैकबोन था, रीढ़ की हड्डी थी। फिर उस पर जब ईएफसी हमारी अप्रूव हुई तो मुझे याद है हमारी ईएफसी की बहुत प्रशंसा हुई। मंत्रालयों ने अपने ऑब्जर्वेशन दिए, उसमें टाइम लगा क्योंकि हमारा अकेला काम नहीं है, हमारे काम में दूसरे मंत्रालयों की बात बनती बिगड़ती है। जैसे urban development ministry, urban development ministry की प्रॉब्लम ये है कि अगर Ganga के किनारे पे मैं नालों को छेक दूंगी तो उनके नाले कहाँ जाएंगे फिर?
प्रकाश जावड़ेकर जी से भी कुछ बात बिगड़ गई थी आपकी एक बार।
आ, नहीं, प्रकाश जी से नहीं बिगड़ी, वो थोड़ा चर्चा समय से पहले हो गई। हमारे आपस के कुछ विचार विमर्श हुए ईमेल के जरिए, और अंत में हम दोनों एक पॉइंट पे एग्री कर गए और वो कोर्ट में आपने ठीक कर दिया, बीच में सवाल सवाल कर दिया तो मैं उसका उत्तर दे दूँ। एक ईमेल हुआ हमारे और उनके बीच में, जिसमें मैंने उनको ये कहा कि आपने हमारी राय नहीं ली है। फिर उन्होंने हमारी राय ली, हमारे सेक्रेटरीज बैठे और राय बनी, और उस राय के साथ में एक एडिशनल एफिडेविट फिर कोर्ट में गया। तो इसलिए फिर वो बात संपूर्ण हो गई और उसका पूरी तरह से समाधान हो गया। लेकिन हाँ, दूसरे मंत्रालयों को प्रॉब्लम थी और उनकी प्रॉब्लम बड़ी जेन्युइन थी कि या तो आप पूरे शहर का नेटवर्क ठीक हमको नम, हम नमामि गंगे फंड से करें, और या फिर हम उन्हीं को नमामि गंगे फंड दें और वो शहर का नेटवर्क भी ठीक करें, वो किनारा भी ठीक करें। अब इसमें जो प्रॉब्लम आ गई, क्योंकि वो प्रॉब्लम आपको समझनी पड़ेगी, क्योंकि आप मुझसे बहुत टेक्निकल प्रश्न कर रही हो, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। वो ये प्रॉब्लम आ गई कि नमामि गंगे गंग, सॉरी नमामि गंगे फंड जो है वो हंड्रेड परसेंट सेंट्रल सेक्टर है, और अर्बन डेवलपमेंट की जो स्कीम है वो सेवेंटी थर्टी की है। तो फिर हम इस फंड का इस्तेमाल वहाँ कैसे करें?
और वो हमारे साथ में अपने फंड का मैच कैसे करें, और ये, ये सब युक्तियुक्तकरण करने में समय लगा। फिर अंत में कैबिनेट का अप्रूवल हुआ, वो हुआ तेरह मई को। तेरह मई को जब कैबिनेट का अप्रूवल हुआ उसके बाद हमने पूरी प्लानिंग बनाई और प्लानिंग बना करके हमने प्रधानमंत्री जी के सामने प्रेजेंटेशन किया उसका। फिर कैबिनेट में हम गए और अंत में हमारी पूरी प्लानिंग की, मतलब तीन चरण हो गए, एक फाइनेंस कमेटी का हो गया, एक कैबिनेट का हो गया और उसके बाद में कैबिनेट नोट से मिले हुए अप्रूवल के बाद हमारे कार्यक्रम का हो गया। अब ये सारी चीज़ें कहाँ हुई? मंत्रालयों में हुई, नीचे नहीं गई, तो लोगों को लगा कि काम नहीं हो रहा है। इतना किए बिना हम नीचे जा ही नहीं सकते थे। उन्होंने भी नाइनटीन एटी फाइव में जब स्कीम शुरू की है वो जल्दी थोड़े नीचे पहुंच पाए हैं। नाइनटीन एटी फाइव से आप आश्चर्य करेंगी, कई चीज़ें नाइनटीन एटी फाइव में शुरू की गई वो अभी कंप्लीट हो पा रही हैं। बल्कि मुझे नाइनटीन एटी फाइव से लेकर के टू थाउजेंड फोर्टीन तक के काम पूरे करने के लिए ही बीस हजार करोड़ में से सात हजार करोड़ देने पड़ रहे हैं।
तो तो अगर आपकी बातों को माना जाए तो फिर तो हम ये कहेंगे कि पिछली सरकार में कुछ काम ही नहीं हुआ।
अभी तक चल रहे हैं वो काम। हाँ, कंप्लीशन में तो कोई नहीं आ पाए।
नहीं, आप बता रही हैं उन्नीस सौ पचासी के, का, के काम को अभी तक आपको जो है वो पूरा करना पड़ा, देखना पड़ा, फंड इनफैक्ट आपको देना पड़ा, तो फिर पिछली सरकार में क्या काम हुए उमा जी?
हाँ, ये जो सात हजार करोड़ जो मुझे देने पड़ रहे हैं बीस हजार करोड़ में से, ये ओल्ड लाइबिलिटीज के लिए ही हैं। उसमें से उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचासी से लेके उन्नीस सौ पंद्रह तक की बहुत सारी लाइबिलिटीज हैं, क्योंकि या तो हम उसको डिस्ट्रॉय कर दें पुराने इंफ्रास्ट्रक्चर को, तो हमने एक कंडीशनल असेसमेंट कराया है कि इसमें वाकई इंफ्रास्ट्रक्चर को रिपेयर करने में खर्चा आएगा कि नए क्रिएशन में खर्चा आएगा।
आपने देखा वो कितने ज़रूरी हैं या फिर कितनी चीज़ें वो उसमें महत्वपूर्ण है वो,
तो अब बस हो ही रहा है, मुझे लगता है पंद्रह बीस दिन में रिपोर्ट सबमिट होने वाली है।
तो क्या मान करके चले कि उसको उस पर आप काम कर रही हैं या फिर उसको ख़त्म कर दिया जाएगा?
नहीं, सारा नहीं, आइटम वाइज आइटम जाएंगे ना, ऐसे नहीं कह सकते पूरा खत्म करो, क्योंकि कुछ चीज़ें तो अभी मतलब शुरू हुई।
हाँ जी,
अब मैं आपको एक बात बताऊं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत कठिन होती हैं और इसलिए इन, इन प्रधानमंत्री ने बहुत अच्छे डिसीजन ले लिए। एक तो कैबिनेट में अप्रूवल के लिए जाना बहुत टाइम लगता, उसके कारण कई बार डिले होता है। सीबीसी की गाइडलाइन का हमें पालन भी करना पड़ता है। अगर हम टेंडर की प्रोसेस में डिले कर दें तो आप ही सबसे पहले आलोचना करने लग जाओगी। पहले एक तरफ तो आप कहोगी जल्दी करो और दूसरी तरफ आप कहोगी कि यहाँ का अप्रूवल छूट गया। आप खुद देखना कभी इस चीज़ को, दोनों बातें एक साथ नहीं होंगी। प्रधानमंत्री जी ने उसका समाधान निकाला और उन्होंने अब एक एम्पावर्ड कैबिनेट कमेटी बना दी है, जिसके अरुण जेटली जी अध्यक्ष हैं और मैं और नितिन गडकरी जी उसके सदस्य हैं। अब हम उस कमेटी में बैठ के डिसीजन करेंगे। एक फास्ट ट्रैक का काम उन्होंने ये कर दिया। दूसरा उन्होंने ये कर दिया कि मेरी और नितिन गडकरी जी की इंफॉर्मल टीम बना दी है, जिसमें P S to P M भी हैं। हम लोग बैठ करके इम्प्लीमेंटेशन की प्रक्रिया तय कर लें और कैबिनेट कमेटी में हम जा करके उसको अप्रूव करा लें, इससे और तेजी हो जाएगी। एक उन्होंने हाई लेवल टास्क फोर्स बना दी, जिसमें कि राज्यों के मुख्य सचिव हैं और जिसमें सातों विभागों के सचिव हैं और हमारे सचिव भी हैं, वो उसके कन्वीनर हैं और कैबिनेट सेक्रेटरी स्वयं उसके हेड हैं। तो ये पहली बार हुआ है कि इतनी बारीकियों से काम हुआ है और इतनी बारीकियां पहले नहीं अपनाई उन्होंने, तो उसके परिणाम ये निकले। मैं आपको एक छोटा सा ही उदाहरण दूंगी कि कानपुर में एक डीपीआर नहीं बनी बहुत दिनों से, छः सात साल से, क्योंकि वो सेवेंटी थर्टी की स्कीम थी तो सेवेंटी परसेंट उनको केंद्र से मिलना था, लेकिन तीस परसेंट राज्य को देना था। तो आप कानपुर की ट्रेनरी, स्लॉटर हाउस और अन्य जो इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट है उसको ट्रीट करने की बात तो छोड़ दीजिए, डीपीआर ही नहीं बनी सात आठ साल में, क्योंकि तीस परसेंट राज्य सरकार ने अपना हिस्सा दिया ही नहीं। ऐसी भी स्थितियां बनी हैं।
उमा जी, एक बात और यहाँ पर आपसे ये पूछना है मुझे कि जितने भी राज्य हैं जहाँ से Ganga होकर के गुजर रही है, संयोग से देखिए कि वो उन सारे राज्यों में बीजेपी की सरकार नहीं है, क्या इससे भी आपको कुछ दिक्कत हो रही है या दिक्कत उठाना पड़ रहा है?
अभी तक तो नहीं। जब मैं जिस घड़ी में आपसे बात कर रही हूँ उस घड़ी में मुझे कोई परेशानी नहीं है। हाँ, अभी तीन चीज़ें सामने आई हैं और मैं रिस्पॉन्स का वेट कर रही हूँ। एक, मैंने दिल्ली की सरकार को यमुना की प्लानिंग के लिए सोलह सौ करोड़ रुपए देने की बात कह दी है, वो जायका की फंडिंग का पैसा है पुराना। दूसरा, जायका यानी जापान की फंडिंग का। दूसरा है कि मथुरा वृंदावन का प्रोजेक्ट रेडी है, पूरे मथुरा वृंदावन को ट्रीट करने का प्रोजेक्ट अब रेडी है, अब हमको खाली इसको शुरू करना है। मेरे को जानकारी हुई है कि वो राज्य सरकार के कई चरणों से क्लियर होता हुआ अंत में शहरी विकास ऑफिस में वो पड़ा हुआ है वो प्रस्ताव। तो मैं दो दिन से अखिलेश को कह रही हूँ कि मुख्यमंत्री महोदय को कि आप उस प्रस्ताव को आप निकाल लो और तुरंत उसको अप्रूव कराओ ताकि हम मथुरा वृंदावन पर काम चालू करें। तो अब मुझे समझ में आएगा, लेकिन मुझे अभी तक नकारात्मक नहीं मिलता है। सब कहते हैं कि हाँ कर देंगे। अभी दो तीन दिन की ही बात मैं आपको बता रही हूँ, मुझे लगता है कि हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। मुझे किसी राज्य सरकार से कोई दिक्कत आती हुई अभी तक तो नहीं लगी।
बहुत छोटा सा प्रश्न यहाँ पर मुझे बीच में डालना इसलिए पड़ा क्योंकि जब आ, मैं किसी से शेयर करी थी इस बात को कि मैं आज उमा जी से बात करने के लिए जा रही हूँ, तो उन्होंने मुझे ये ज़रूर कहा है कि उनसे पूछिए ना कि हमारी यमुना कब साफ हो जाएगी, इस बारे में हम हमें कब पूरे तरीके से साफ यमुना नजर आएगी। अभी तो आप
आ मैं समझ गई। अच्छा, मैं आपको बताऊं, मैंने एक बहुत मज़ेदार चीज़ देखी पूरी Ganga की प्लानिंग में। हम मैं यमुना साथ वो देखी, मैंने अभी यमुना बोली, लेकिन वो सुनते नहीं, वो सिर्फ Ganga सुनते हैं। <laughs> मैं यमुना पहले बोलती हूँ। हमारा पहला प्रोजेक्ट यमुना का रेडी हुआ है पहले, मथुरा वृंदावन यमुना ही तो है।
दिल्ली सरकार की सरकार के साथ में जो आपका कोऑर्डिनेशन है वो कैसा है उमा जी?
ठीक है, मेरा अभी तक अभी तक जब मैं आपके सामने बैठी हूँ, मैं किसी राज्य सरकार के बारे में नहीं कह सकती हूँ कि वो साथ नहीं दे रहे हैं। मैंने जब भी जो भी सहयोग मांगा है उन्होंने किया है। आगे कोई दिक्कत आएगी तो मैं तो कहूँगी ही।
और सारे मंत्रालयों को आप एक साथ लेकर के चल रही हैं, मतलब अगर सबका साथ मिल रहा है इसका मतलब है कि जो सुगमता आपने बना करके रखी है उसका नतीजा हमें ज़रूर दिखेगा। लेकिन जो साथ उनकी तरफ से आपको मिल रहा है वो सचमुच कारगर हो रहा है आगे, और आपकी प्लानिंग उसी तरीके से बढ़ रही है जो एक Uma Bharti सोचती है Ganga की सफाई को लेकर के।
इसकी शुरुआत ही बहुत सिस्टमेटिक की है अब की बार हमने, इसलिए हमने एक डेढ़ साल लगाया है बहुत शांति के साथ में। हमने सबसे पहले सचिवों का समूह बनाया और इधर हमने Ganga मंथन बुला लिया। मतलब मई एंड में मैं मंत्री बनी हूँ और Ganga का नोटिफिकेशन भी हमारे यहाँ नहीं हुआ था, लेकिन इनफॉर्मली मान लिया गया था कि Ganga मेरे यहाँ है, क्योंकि Ganga मंत्रालय बन गया, हमारे मंत्रालय का नाम में Ganga शब्द जुड़ गया है, तो भले ही वो पर्यावरण में हो सब्जेक्ट, लेकिन लिस्ट ऑफ बिजनेस उधर था, लेकिन फिर भी मेरा और प्रकाश जावड़ेकर को कोऑर्डिनेशन तो ठीक था ही। तो इधर सचिवों के समूह ने काम किया, इधर हमने Ganga मंथन बुलाया, उसमें हमने साधु संतों की राय ले ली, पर्यावरणविदों की राय ले ली, समाज जो सेवी संगठन Ganga पे काम कर रहे हैं उनकी राय ले ली, क्योंकि दोनों की राय जरूरी थी। दिल्ली में बैठे हुए आईएएस क्या सोच रहे हैं Ganga के बारे में, जो कंसर्न मंत्रालयों के आईएएस हैं, सचिव लोग हैं, और जमीन पे खड़े हुए लोग क्या सोच रहे हैं, और उन दोनों का मेल, वो मेल अक्टूबर तक वो सबमिट हो गया। उसी पे फिर मैंने अंत में सात लक्ष्य और इक्कीस उनके क्रियान्वयन के बिंदु बनाए, दोनों का मेल करके, और खुद के तीन साल के अनुभव का मेल करके, और पुराने उनतीस साल के फेलुअर का मेल कर किया मैंने, और उसको मिला करके जो चीज़ बनाई वो थी सत्ताईस लक्ष्य और इक्कीस क्रियान्वयन। उस पर ईएफसी हुई, उस पर कैबिनेट हुई, उस पर इम्प्लीमेंटेशन के लिए कैबिनेट का अप्रूवल हुआ, और अंत में हम उस पर शुरू हो रहे हैं।
एचआरडी मंत्रालय की जो खास भूमिका है इसके बारे में कुछ हमें थोड़ा बताएंगी, जो बातचीत भी आपकी रही है।
एचआरडी मंत्रालय की दो तरह की भूमिका है। एक तो स्मृति की खुद की निजी भूमिका रहती है मेरी ज़िंदगी में, वो ये रहती है कि वो मेरा बहुत सम्मान करती है, मुझसे बहुत छोटी है, लेकिन कई बार मैं उससे जाके अपने मन की बात कहती हूँ और कोई परेशानी होएगी तो मैं उसको बताती हूँ, और वो बड़ी गंभीरता से उसको हैंडल करती है, मतलब मेरा, मेरे, मेरे इमोशंस को वो साथ देती है, ठीक है, हाँ, कि दीदी ऐसे करो ऐसे करो, उसको पता है मैं भावुक हो गई हूँ और गड़बड़ मतलब गड़बड़ कर रही हूँ इसलिए।
समझती हैं।
तो एक तो उसकी निजी भूमिका रहती है जो मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, स्मृति की भूमिका मेरी ज़िंदगी में। दूसरा है मंत्रालय की भूमिका। अब हमें सोलह सौ गाँव की प्लानिंग बनानी है और मैं तो जनरल प्लानिंग में नहीं जाऊंगी जैसे पहले होता था, आपने धक्का दे दिया और गाड़ी दौड़ पड़ी। जैसे अर्बन डेवलपमेंट ने कोई प्लानिंग बनाई राज्यों पे छोड़ दिया, रूरल डेवलपमेंट में कोई प्लानिंग बनाई राज्यों पे छोड़ दिया। मैं ऐसा कर नहीं पा रही हूँ। बस यही तो चीज़ है जिसकी वजह से मुझे Ganga मंत्रालय दिया है, और यही वो चीज़ है जिसकी वजह से मैं असंतुष्ट हो जाती हूँ। मुझे एक एक गाँव की प्लानिंग खुद देखनी, उस गाँव में क्या हो रहा है वो एक एक प्रोजेक्ट खुद देखना, how can I do that. तो फिर मैंने स्मृति ईरानी जी से कहा कि मुझे आपकी एचआरडी मिनिस्ट्री के जितने भी संस्थान काम कर रहे हैं Ganga के सौ किलोमीटर के इधर उधर, वो सब के लोग जो हैं वो एक एक गांव ले लें और वो मुझे उसका मॉडल बना के दें। हमने सोलह सौ करोड़ दिए हैं ग्रामीण स्वच्छता के लिए, लेकिन ग्रामीण Ganga के किनारे की जो स्वच्छता है गांव की, वो सिर्फ टॉयलेट की स्वच्छता नहीं, हम कहीं एक मिस इंप्रेशन में हैं। लोग जो टॉयलेट से जो गंदगी होती है वो तो एक बारिश में धुल भी जाती है, लेकिन गांव में जो अन्य प्रकार की गंदगियां हैं वो तो एक बारिश से भी नहीं धुलती हैं। और जब तक कि उन चीज़ों का निदान हम साथ में नहीं निकालेंगे, गांव निर्मल नहीं होंगे।
उमा जी, आपने ये क्यों कहा कि शहर से के गाँवों के मुकाबले शहर Ganga को ज़्यादा गंदा कर रहे हैं।
हाँ, मैंने इसलिए कहा क्योंकि शहर गांव की जो गंदगी है वो सीवेज की गंदगी है। सीवेज की जो गंदगी है उसका जो वाटर है, जो ट्रीटेड, अगर हम मान लो हमने पानी को ट्रीट किया, छोटे छोटे एसटीपी जो हम लगाने की तैयारी कर रहे हैं या बायो रेमेडी करने की, वो पानी हमने साफ कर दिया तो ट्रीटेड वाटर को हम खेती के लिए ले सकते हैं। गांव में खेती बिल्कुल आपको पता है, खेत और गांव बिल्कुल सटे होते हैं एक दूसरे से, कोई दिक्कत नहीं आएगी उसमें। सींचे वाला मॉडल इसलिए हमने अडॉप्ट किया। लेकिन शहर की जो गंदगी है उसमें औद्योगिक प्रदूषण की जो गंदगी है, इंडस्ट्रियल वेस्ट की, वो घातक है, जहर है वो Ganga के अंदर। फर्टिलाइजर की जो गंदगी है वो घातक है Ganga के अंदर। ये जो पल्प एंड पेपर इंडस्ट्रीज हैं, वाइन इंडस्ट्रीज हैं, और क्या बोलते हैं, लेदर है, टनरी है, स्लॉटर हाउस है, शुगर केन इंडस्ट्री है, ये हैं जहरीले तत्व। इन्होंने Ganga को जहरीला बनाया, Ganga के पानी।
उमा जी, जितनी बातें आप अभी तक आप कर रही हैं Ganga के बारे में, मतलब खुद यहाँ पर मैं भी सोच पा रही हूँ कि आप क्यों कहती हैं कि ये काम कठिन है, वक्त लगेगा, इसलिए इसको आप वक्त में और समय में मत बांधिए, मुझसे पूछिए नहीं। फिर आपने ये चीज़ कैसे कह दी कि आने वाले कुछ वक्त में टॉप टेन नदियों में Ganga आ जाएगी? क्योंकि फिर लोग ये अभी आपसे फिर ये जानना चाहेंगे कि अगर उमा जी ये कह रही हैं तो ये भी तो बताएं कि कब तक और कैसे।
क्योंकि हाँ, मैं कब तक और कैसे बोल सकती हूँ, कैसे के लिए तो ऐसा करना पड़ेगा मुझे कभी कि आप सबको एक साथ बुला के, और मेरे मन में है, मैं प्लान कर रही थी कि एक साथ हम मीडिया को दो तीन घंटे के लिए बुलाएं और उनके मन में जितने प्रकार के सवाल हों उसके उत्तर देना बहुत ज़रूरी है। वो दिखाएं या छापें ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन उनके मन के बैकग्राउंड में जानकारी रिजर्व हो जानी चाहिए। तो इसलिए हमने प्लानिंग इस तरीके से की है, हमको एक डेढ़ साल लगा है पूरा प्लानिंग करने में। तो कैसे का तो मैं कह सकती हूँ कि डेढ़ साल की प्लानिंग का ही परिणाम होगा कि हम इस सरकार के कार्यकाल में ही Ganga को निर्मल दिखा सकेंगे।
यानी कि उमा जी, इस बात को आप, मुझे लगता है कि आप बिल्कुल नकार देंगी जब लोग ये कहते हैं कि बैठक, सभाएं, योजनाएं, नारे Ganga के लिए बहुत हो चुके हैं, कोई काम नहीं करता है। लेकिन आप इस बात का भरोसा दे रही हैं फिर लोगों को कि वो सारी चीज़ें तो हो रही हैं, लेकिन इसके साथ में सचमुच हमारी Ganga पतित पावन साफ हो जाएगी।
लोगों को भरोसा नहीं दे रही हूँ, लोगों के भरोसे पे कह रही हूँ। मैं भरोसा कर रही हूँ लोगों का। सरकारी योजना तो एक सीमा तक ही Ganga को साफ रख पाई, कर पाएगी, लेकिन Ganga की निरंतरता को, जो मैंने आपको एक दूसरा शब्द का प्रयोग किया ना, एक होता है निर्मलता को कर देना, एक होता है निर्मलता की निरंतरता को बनाए रखना। उस निरंतरता को बनाए रखने में हमको आठ दस साल लगने वाले हैं पूरे, और उसमें लोगों का साथ लगेगा।
आप पद यात्रा पर फिर से निकलने वाली हैं?
तो लोगों के मैं लोगों को भरोसा नहीं दूंगी, मैं लोगों का भरोसा करूंगी कि वो मेरा साथ देंगे।
आप दोबारा भी पद यात्रा पर निकलने वाली हैं?
<laughs> कह तो रही हूँ, भावुक हूँ ना, तो अनाउंस कर दिया है, इच्छा भी है। अगर मेरा बस चले तो मैं दिल्ली में एक दिन ना रहूँ, तो मैं प्रधानमंत्री जी की अनुमति कभी मिल जाएगी। अभी तो एक साल छः महीने मुझे और लगेंगे, पूरी योजनाओं को अब शुरू करवाना है। अभी तक तो बनाई है योजना, अब वो शुरू होनी है। और उसके बाद में फिर मेरे मन में है कि फ्राइडे, सैटरडे, संडे तीन दिन में Ganga के किनारे पे पैदल चलूँ और बाकी के दिन चार दिन में जो वर्किंग डे है वो दिल्ली में रह के काम करूँ। ये प्रधानमंत्री जी अनुमति देंगे तब होगा बाबा।
उमा जी, इतने वक्त से आप तो मुझे लग रहा है कि मैंने कई बार सुना कि आज उमा जी वहाँ गई हुई हैं, आज उमा जी उस Ganga के किनारे हैं। मुझे तो लगता है कि आप इसके पहले से भी जिस तरीके से Ganga से जुड़ी हुई हैं, एक आंखों देखी जो आपने Ganga को देखा है, बहुत चिंतनीय हालत इस वक्त। बहुत।
आपको मैं बताऊं, अगर आप मुझसे पूछेंगी तो Ganga के तीन रूप हैं। एक तो Ganga का दिव्य रूप है, वो तो सदैव विद्यमान है। दूसरा Ganga का रोजगार वाला रूप है, उस दृष्टि से लाखों करोड़ों लोगों के रोजगार खत्म हो गए हैं। और तीसरा Ganga का प्रदूषित रूप है। और इन सबको देख करके मैं कह सकती हूँ कि Ganga हमने ख़त्म कर दी है, अब तो हमें उनको दोबारा एक प्रकार से लाना है। वो चली सी ही गई हैं, है नहीं, टुकड़ों में है, टूट गई, कई जगह धारा ही टूट गई है।
उमा जी, आपसे आखिरी सवाल मेरा इस कार्यक्रम में ये है कि इस देश के लोगों को ये जानकारी ज़रूर है कि उनकी माँ को फिर से जगाने की जिम्मेदारी किनके हाथों में दी गई है। आपने लोगों के भरोसे की बात तो ज़रूर की है, लेकिन क्या उन लोगों के भरोसे को जल्द ही आ, हम बुनते हुए नजर आएंगे? और जिस Ganga के बारे में आपने जिस शब्द का इस्तेमाल किया कि हमारी Ganga खत्म हो चुकी है, क्या उस Ganga को दोबारा जीवित करने के लिए लोगों से आप एक अपील इस कार्यक्रम के माध्यम से करना चाहेंगे कि वो क्या कर सकते हैं?
आपने मुझे बहुत अच्छी, बहुत अच्छा मौका दे रही हैं आप ऐसा कहने का। Ganga को तो सत्ता और समाज को मिलकर ठीक करना है। सत्ता तो अपना काम कर लेगी, लेकिन समाज को भी अपना काम करना है। मेरे को समाज को उपदेश देने का अधिकार नहीं है, लेकिन फिर भी आप मौका दे रही हैं तो मैं उनको अपील करूंगी कि जो चीज़ें नदी को प्रदूषित करती हैं वो Ganga में तो क्या किसी भी नदी में मत छोड़िए, क्योंकि हर नदी Ganga है। जो भी इस प्रोग्राम को देख रहा हो, वो जिस भी नदी के किनारे रहता हो, मैं उससे अपील करूंगी कि प्लास्टिक, पॉलीथीन, पॉलिएस्टर, प्लास्टिक की बोतलें, इनको आप भगवान के लिए Ganga में बिल्कुल मत छोड़िए, किसी भी नदी में बिल्कुल मत छोड़िए। और दूसरों को छोड़ते हुए देखें तो आप रोकिए, और नदी के किनारे के पेड़ मत काटिए, और बल्कि जहाँ गायें हों वहाँ पर भी आप इन चीज़ों को मत छोड़िए। गऊ का सबसे बड़ा हत्यारा वही है जो प्लास्टिक, पॉलीथीन की चीज़ें, मसाले लगी चीज़ें सड़क पर छोड़ देता है, उसको खाने वाली गाय जरूर मरती, वही गऊ हत्यारा होगा, वो ध्यान रखे। और जो नदी में छोड़ता है वो Ganga का हत्यारा है। इसलिए मैं सबसे अपील करूंगी आपके चैनल के माध्यम से कि ये पांच सात चीज़ें हैं, आप प्लास्टिक और पेरिस की बनी हुई वस्तुएं भी आप नदी में या Ganga में आप मत छोड़िए। बस इतनी चार पांच चीज़ों का ही आप ध्यान रख लीजिए तो आपका बहुत बड़ा योगदान हो जाएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। और जो लोग भी आज Uma Bharti जी को सुन रहे होंगे, उनके साथ में Uma Bharti जी हमेशा बनी हुई हैं। और इस बात में दो राय नहीं कि कभी आपके भी गांव के किनारे ये नज़र आ सकती हैं, क्योंकि ये पदयात्रा पर निकलने वाली हैं। इन बातों को सुनिए, क्योंकि सवाल आपकी माँ का है और आपकी माँ को आपको भी बचाना है और हमें भी बचाना है। आप देखते रहिए आगे भी News World India. धन्यवाद।